अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. तो सी एस एस की लेक्चर सीरीज़ में हमारा आज का टॉपिक है types of C S S. C S S की कौन सी टाइप्स हैं आज हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर के अंदर और देखेंगे कि हम किस तरह, किस टाइप के अंदर किस तरह सी एस एस को अप्लाई करते हैं, क्या मेथड यूज़ करते हैं किस टाइप के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो there are three types of C S S, inline C S S, internal C S S and external C S S. तीन टाइप्स होती हैं। इनलाइन सी एस एस में यह होता है कि जो भी हमारा एलिमेंट होता है एच टी एम एल का, मीन कि जो हमारा टैग होता है, जैसे एच वन मेरा कोई हेडिंग का टैग है, तो इनलाइन सी एस एस मतलब कि ये कोई जो मेरा एच वन का टैग है मैं उसी के अंदर ही सी एस एस की प्रॉपर्टी को डिफाइन कर दूँ, मैं उसी के अंदर ही सी एस एस को अप्लाई करूँ, ठीक है। तो ये होती है हमारे पास inline C S S. Internal C S S ये होती है कि हम सी सी एस एस की कोई भी प्रॉपर्टी हमने किसी भी टैग पे लगानी है तो हम वो प्रॉपर्टी और वो टैग को हम हेड के सेक्शन में डिफाइन कर देते हैं। हम बता देते हैं कि अगर हमारा एच वन है तो हम एच वन पे ये ये प्रॉपर्टी लगाना चाहते हैं, तो हम उसको हेड के सेक्शन में डिफाइन कर देंगे और उसके बाद हमारे डॉक्यूमेंट में जितने भी एच वन होंगे automatically it applies on all H ones, जितने भी हमारे एच वन होंगे उस सब पे अप्लाई हो जाएगी वो सी एस एस। तो इसके बाद आती है एक्सटर्नल सी एस एस। इसमें यह होता है कि हम सी एस एस की एक एक्सटर्नल फाइल बनाते हैं, डॉट सी मतलब कोई भी हम इसके डॉट सी एस एस की एक्सटेंशन से हम फाइल बनाएंगे, ठीक है। तो उसके अंदर हम सी एस एस की कोई भी प्रॉपर्टी हम डिफाइन कर देंगे, फिर हम उसको अपने एच टी एम एल के डॉक्यूमेंट में लिंक टैग के ज़रिए हम उसको लिंक करेंगे। लिंकिंग के बाद वो हमारे पास जो प्रॉपर्टी होगी वो हमारे H T M L document के अंदर आ जाएगी। तो अब देखते हैं वन बाय वन किस टाइप में किस तरह हम सी एस एस को अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले जो हमने बात की थी वो थी इनलाइन सी एस एस। तो इनलाइन सी एस एस मैंने आपको बताया था कि हम इनसाइड द एलिमेंट डिफाइन करेंगे। तो इसी तरह ही मैंने यहाँ पे एक एच टी एम एल का कोड लिखा हुआ है। सबसे पहले document type H T M L, तो डॉक्यूमेंट के बाद हम H T M L language is equal to English E N इसकी एब्रीवेशन है। तो हेड टैग हमारा उसका नाम मेटा टैग और पेज टाइटल। अब बॉडी स्टार्ट होगी हमारी। मैंने यहाँ पर अपने एच वन में सी एस एस को अप्लाई करना है, तो मैंने एच वन स्टाइल एक प्रॉपर्टी है सी एस एस की, तो मैंने कुछ इसमें डिफाइन किया। कलर वाइट मतलब कलर अच्छा। इसमें आपने दो चीज़ें याद रखनी है। जब हमारी कोई भी कलर की प्रॉपर्टी ख़त्म जैसे यहाँ पे हो रही है तो मैंने एंड पे सेमी कॉलन लगाया है। जैसे ही हमारी कोई भी प्रॉपर्टी ख़त्म होगी हमने उसके एंड पे सेमी कॉलन लगाना है, ठीक है। तो कलर कोलन, सेमी कॉलन ही कोलन वाइट। अच्छा कलर वाइट इसका मतलब है जो भी मेरा फ़ॉन्ट होगा, मेरा जो भी टेक्स्ट होगा उसका कलर वाइट हो जाएगा, ठीक है। तो बैकग्राउंड कलर colon red मैंने उसके बैकग्राउंड एक बैकग्राउंड की प्रॉपर्टी लगाई है, मैंने इसको कर दिया है रेड तो आगे मैंने फिर हेडिंग में क्या लिख शो होगा मेरे? अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel तो ये मेरे शो होगा एच वन के अंदर। सेम एच टू जो मेरा नीचे वाला एच वन है, उसमें भी सेम यही काम परफॉर्म होगा। तो इसके बाद अब हम देखते हैं इंटरनल सी एस एस तो जैसे मैंने आपको बताया था कि इंटरनल सी एस एस में हम जो सी एस एस की कोई भी प्रॉपर्टी होगी, हम किसी भी एलिमेंट पे लगाना चाहेंगे तो हम उसको हेड टैग के अंदर डिफाइन कर देंगे। तो यहाँ पे हम स्टाइल अगर आपने मेरी स्टाइल टैग का अगर आपने लेक्चर नहीं लिया तो आप मेरी एच टी एम एल की जो लेक्चर सीरीज़ है, उसमें स्टाइल का लेक्चर रिकॉर्ड है, आप वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। तो टाइप टेक्स्ट और सी एस एस ये उसका मैंने बता दिया कि सी एस एस की मैंने यहाँ पे कर रहा हूँ प्रॉपर्टी लगा रहा हूँ कोई, ठीक है। अब एच वन मैंने आपको बताया था, जिस पे भी आपने प्रॉपर्टी लगानी है, आपने उसका नाम लिख देना। अब मैंने यहाँ पे एच वन में प्रॉपर्टी लगा रहा हूँ, कोई मतलब कोई भी मैं, मुझे कोई भी स्टाइलिंग चाहिए, मुझे कोई भी डिज़ाइनिंग चाहिए, अपने किसी भी एलिमेंट में मैं उसका नाम लिखूंगा। मुझे यहाँ पे स्टाइलिंग और कलरिंग चाहिए एच वन पे, तो मैं लिख दिया H one curly bracket colour colon colon semi colon white. मैंने यहाँ बता दिया कि जो कलर है उसको वाइट कर दें हमारे फ़ॉन्ट साइज़ फ़ॉन्ट कलर को, तो बैकग्राउंड कलर रेड, ठीक है, और हमारी ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। अब तो अब मैंने क्या करूँगा कि मैंने जस्ट नीचे अपनी बॉडी में एच वन को सिर्फ डिफाइन करूँगा। मैं एच वन में कुछ भी लिखना चाहता हूँ, मैं नीचे हेडिंग लिखूँगा, तो ऑटोमेटिकली जो भी मैं हेडिंग लिखूँगा तो ऊपर जो मैं सी एस एस की प्रॉपर्टी लगाई हुई है वो ऑटोमेटिकली उस पर अप्लाई हो जाएगी। तो ये थी हमारी इंटरनल सी एस एस। तो अब हम आते हैं अपनी एक्सटर्नल सी एस एस पे। मैं क्योंकि तीनों की आउटपुट सेम है तो इसलिए मैं आपको आउटपुट एट द एंड दिखाऊंगा कि कैसी आउटपुट आई थी हमारी, क्योंकि तीनों में सेम मैंने अपना डाटा शो करवाया, तो इसलिए मैंने एक ही स्क्रीन यहाँ पे मतलब कि उसकी पिक्चर ऐड की है स्लाइड्स में, ताकि आपका टाइम वेस्ट होने से बचे। तो इधर मैंने एक सी एस एस की फ़ाइल बनाई, उसके अंदर मैंने सी एक सी एस एस की कोई प्रॉपर्टी डिफाइन कर दी, H one colour white semicolon background colour is equal to one semicolon और ब्रैकेट क्लोज। अब मैंने ये एच वन की बता दी कि ये एच वन में कि मैंने कोई प्रॉपर्टी बनाई कि एच वन पे यही आपने प्रॉपर्टी लगा देनी है, ठीक है। तो जब मैं इस एच वन को अपने जो इस सी एस एस की फ़ाइल को अपनी एच टी एम एल की फ़ाइल के अंदर लिंक करूँगा तो इसमें क्या हुआ हुआ है, एक एच वन पे सी एस एस की प्रॉपर्टी डिफाइन हुई हुई है। तो मेरे एच टी एम एल के डॉक्यूमेंट में जितने भी एच वन होंगे उस पर ये ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगी। देखते हैं कैसे। तो ये देखें, मैंने लिंक टैग के ज़रिए उसको यहाँ पर लिंक किया है, ठीक है। स्टाइल शीट, एक वो स्टाइल शीट है, तो टाइप टेक्स्ट और सी एस एस, ये आपको लिंकिंग अगर नहीं आती तो मेरा लिंकिंग का भी लेक्चर रिकॉर्ड है, आप एच टी एम एल की प्लेसेस प्लेस से उसको एक्सेस कर सकते हैं। H ref main dot C S S, क्योंकि मैंने अपनी फाइल का नेम रखा था वो रखा था main dot C S S, तो इसलिए एच रेफ में आपने अपना यू आर एल, अपना एड्रेस देना होता है। तो मैंने यहाँ पे अपनी फाइल का एड्रेस बता दिया, उसको अपना नेम बता दिया कि मेरी ये फाइल है main dot C S S. तो अब मैंने नीचे एच वन को डिफ़ाइन किया है, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. तो अब जो हमने सी एस एस की यहाँ पे फ़ाइल लिंक की है तो उसमें मैंने एच वन को बताया हुआ है कि मेरे जो एच वन पे कुछ प्रॉपर्टीज़ लगाई हुई हैं सी एस एस के यूज़ करते हुए, तो वो सारी प्रॉपर्टीज़ एच टी एम एल के डॉक्यूमेंट पे ऑटोमेटिकली ही अप्लाई हो जाएंगी। तो देखते हैं कैसे, ये देखें, ये एक ही तीनों की सेम आउटपुट थी, तो इसलिए मैंने एक ही स्लाइड इसके लिए ऐड की। अब आप देखें, अब आपको मैं डिफरेंस बताता हूँ कि सबसे जो अच्छा जो अच्छी सी एस एस मैं कहता हूँ कि टाइप ऑफ सी एस एस है वो है हमारी एक्सटर्नल सी एस एस। इससे होता है कि हम एक सेपरेट फाइल बनाते हैं, तो हमें सेपरेट फाइल को बस अपने एच टी एम एल डॉक्यूमेंट में कॉल करना है या उसको हमने लिंक टैग के ज़रिए लिंक करना है। तो जो हमारी इनलाइन सी एस एस होती है तो हमें उसमें बार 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 हमें कोड लिखना पड़ता है, तो उससे क्या हमारी टाइम वेस्टिंग होती है, ठीक है, ब्राउज़र ज़्यादा टाइम लेगा लोड होने में। तो जो हमारी इंटरनल सी एस एस सेम उसमें भी यही कि हमें बार बार ऊपर हेड के टैग में प्रॉपर्टीज़ डिफाइन करनी पड़ेगी। इसमें यह होगा कि मैंने प्रॉपर्टीज़ एक दफ़ा डिफाइन कर दी हैं, अब मैंने किसी भी उसको मैंने अपने डॉक्यूमेंट में एच टी एम एल के डॉक्यूमेंट में अप्लाई करना चाहता हूँ तो मैं जस्ट उसको लिंक टैग के ज़रिए लिंक करूँगा तो वो ऑटोमेटिकली मेरे एच टी एम एल के डॉक्यूमेंट में ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगी। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। तो अगर आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, आप मेरे कमेंट सेक्शन में आप वो ड्रॉप कर सकते हैं, तो मैं कोशिश करूँगा आपको रिप्लाई दूँ। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।